Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ़्त में मिल सके।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम Piles का Full Treatment वो भी Allopaitic तरीके से बताएंगे इस वीडियो में, जो कि पुराने से पुराने Piles को मात्र कुछ ही दिनों में पूरी तरह से ठीक कर देगा। तो अगर आप इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ जाके लाइक कर दें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं इसके बारे में डिटेल में। तो जैसे कि आपको सामने ये एक ओसिल क्रीम दिख रही है जो कि Piles की ये क्रीम है। और Piles को अगर आप Allopaitic तरीके से पूरी तरह से ठीक करना चाहते हैं, वैसे तो मार्केट में बहुत से क्रीम आती हैं Piles को ठीक करने के लिए या बहुत से आयुर्वेदिक तरीके भी हैं Piles को ठीक करने के लिए, बट लेकिन ओसिल जो क्रीम का रिस्पॉन्स है Piles को ठीक करने में बहुत ही बेटर है। तो उसमें आपको क्या करना है कि इस ओसिल क्रीम को आपको यूज़ करना है, जैसे कि रोज़ दिन भर में एक से दो बार। और ओसिल कैप्सूल आता है जो कि 21 दिन तक आपको खाना है कंटिन्यू। ओसिल कैप्सूल जो है एक एक कैप्सूल सुबह शाम खाना खाने के बाद लेना है और साथ में ही इस ओसिल क्रीम को लगाना है। इससे आपका जो Piles यानी कि बवासीर जो है बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। पुरानी से पुरानी Piles को ये ठीक करता है। साथ में ही जिन Piles यानी कि बवासीर में अगर ब्लड ब्लीडिंग हो रही है, जैसे कि बहुत से Piles ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ मस्सा निकलता है और खुजली होती है, जलन होता है, दर्द होता है, बट ब्लीडिंग नहीं होती, तो उन Piles में भी ये काम करता है। और साथ में ही जिनमें ब्लीडिंग वगैरह भी होती है और बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होता है टॉयलेट करते समय या बैठते बैठने उठने बैठने में काफ़ी दर्द होता है, तो उनमें भी ये ओसिल क्रीम और ओसिल कैप्सूल जो आता है यूज़ किया जाता है। तो आप टोटल कोर्स करना चाहते हैं तो 21 डेज तक दिन तक कर सकते हैं ओसिल कैप्सूल खा के, और साथ में ही इस ओसिल क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं और आपकी Piles जो कि बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। अगर कोई समस्या आती है तो अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही इस ट्रीटमेंट को ट्राई करें। तो ये था Piles का Full Treatment यानी कि बवासीर को हम कैसे ठीक करें। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।